हेलो एवरीवन नमस्ते good morning welcome back to my another vlog आप सभी को मेरे डेली रूटीन व्लॉग में और यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। तो गाइस आज दिल पे पत्थर रख के मैं आ गई हूँ मॉर्निंग वॉक करने के लिए, क्योंकि सुबह उठा ही नहीं जा रहा था, उठा ही नहीं जा रहा था, उठा ही नहीं जा रहा था। क्योंकि बहुत दिन गैप हो गया ना तो उठने का मन ही नहीं कर रहा था। तो इसीलिए अभी आज उठ के जैसे तैसे आई हूँ और अभी जा रही हूँ वापस घर और पता है बारिश हो रही है। उफ, पता नहीं क्यों ऐसे मौसम, बिन मौसम बारिश हो रहा है सुबह सुबह ही। तो गाइस अभी वापस घर जा रही हूँ। सबको पता है आज है हम लोग का इधर ना इलेक्शन चुनाव है तो हम लोग डालने वाले हैं वोट। और शादी के बाद ना पूरे चार सालों के बाद मेरे ससुराल की तरफ़ इस बार पहली बार आया है आ, मेरा वोट डालने का <laughs> क्योंकि वोट का कार्ड आया ही नहीं था आया ही नहीं था नाम ही नहीं आया था। तो इस बार दूँगी मैं अपना वोट अपना अधिकार। तो हम लोग का यहीं पे होता है जो घर के आगे स्कूल है उसी में वोट होता है मतलब आ, वोट डालना पड़ता है वहीं जाके। तो आज देंगे हम वोट और आप लोगों का उधर ना इलेक्शन कब है कब डालेंगे आप लोग वोट मुझे ज़रूर बताइएगा। और चलिए आज का डेली रूटीन जो डेली व्लॉग होता है वो मैं देने वाली हूँ तो आप लोग मेरे इंजॉय करिएगा एंड तक। और मैं किसको वोट डालने वाली हूँ अगर ये जानना है तो मेरे व्लॉग एंड तक ज़रूर देखिएगा गाइस। तो चलिए अभी जाती हूँ घर, बारिश हो रहा है, भीग जाऊँगी तो घर जाके मिलती हूँ। बाय।
सो गाइस मैं आ गई हूँ घर और घर आके सबसे पहले तो फ़ैन खोला, उसके बाद बालों में एक क्लिप ढूंढ रही थी कहाँ है बोल के, क्योंकि इतना गर्मी हो रही थी, इतना गर्मी, क्योंकि मैं इतनी भाग भाग के दौड़ दौड़ के आई हूँ ना, बारिश के वजह से, बारिश से भीग ना जाओ इसीलिए तो आके सॉक्स वगैरह खोल दिया, गर्मी लग रही थी। उसके बाद किचन में चली गई हूँ सीधा पानी पीने के लिए, बहुत प्यास लग रही थी और सबसे पहले तो मैंने पानी गर्म किया और आज दौड़ दौड़ के आई हूँ ना, ज़्यादा ही प्यास लग रही है, बारिश इतनी बेमौसम बारिश हो रही है पता नहीं। उसके बाद बैठ के पी रही हूँ मैं पानी, क्योंकि आप सबने बोला था इसीलिए, और आजकल मैं दो ग्लास पीने की हैबिट कर रही हूँ। उसके बाद फिर नहाने गई, नहा के आ गई हूँ और जो मेरी डेली स्किन रूटीन है वही कर रही हूँ, वही लगा रही हूँ। उसके बाद आज सुबह सुबह इतना ज़ोर से उंगली में मुझे लगाना चोट, क्या बताऊँ आप सबको, मतलब इतनी दर्द हो रहा था। उसके बाद यहाँ पे मैं बिंदी ढूंढ रही थी, पता नहीं कहाँ रख देती हूँ मैं बिंदी, ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के एक निकाला। उसके बाद अभी मैं ब्रेकफास्ट कर रही हूँ। ब्रेकफास्ट कुछ हैवी सा नहीं, बस चना मैंने भिगोया था रात को वही, और उसमें खट्टा मीठा जो नमकीन है वो डाला, थोड़ा सा मुरमुरे डाला है। उसके बाद वही खा रही हूँ ब्लैक टी के साथ बिना शक्कर के। उसके बाद आज वोट डालने के लिए सारे लोग जा रहे थे ना, तो बातें कर रहे थे, वही मैं बातें कर रही थी। उसके बाद यहाँ पे मैं सेल रोटी बना रोटी बनाने के लिए डो तैयार कर चुकी हूँ। और आप लोग सोचते होंगे सेल रोटी कितना खाते हैं ये लोग बोल के, लेकिन आज हमारे लिए नहीं, नानी के घर के लिए, क्योंकि ना जो श्राद्ध में बनाया था सेल रोटी, आप सबने ब्लॉग देखा होगा तो पता होगा, तो नानी, नाना जी और नानी जी ना हम लोग के घर का जो श्राद्ध होता है वो नहीं खाते, क्योंकि समधी और समदन का श्राद्ध नहीं खाते इसीलिए। तो आज उन दोनों के लिए ही बन रहा है। मम्मी ने बोला उस दिन श्राद्ध में खा नहीं सके वो लोग तो आज बना के लेके जाते हैं। तो यहाँ पे मैं रोटी बना रही हूँ, सेल रोटी, उसके बाद फिर सब्ज़ी बनाऊँगी। तो आज कितना अच्छा बन रहा था, उस दिन मेजरमेंट अच्छे से नहीं हुआ था ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा था, मुझे मेजरमेंट करना थोड़ा सा मतलब भूल हो गया क्योंकि मैंने ज़्यादा सूजी डाल दिया था। तो आज मेजरमेंट इतना अच्छा हुआ था ना, रोटी भी इतनी अच्छी बनी थी, क्या ही बताऊँ आप सबको, मैं थोड़ी देर में आप सबको बताती, दिखाती हूँ। तो ये सब रोटी और सब्ज़ी बनाएँगे और उसके बाद नानी के लिए भेज देंगे, क्योंकि अभी सब लोगों ने आके खाया था, बस नाना जी और नानी जी ने नहीं खाया था, इसीलिए आज हम बना रहे थे। तो यहाँ पे मैं एक दो एक दो करके सारे रोटी बना रही थी और आज मुझे ये रोटी बना के ना बहुत ही अच्छा लग रहा था, क्योंकि इतने अच्छे से गोल गोल इतने सुंदर सुंदर बन रहे थे। और मैं आप सबको दिखाती हूँ, देखिए कितना सुंदर गोल गोल फूले हुए बन रहे। तो ये रोटी बनाया मैंने, उसके बाद फिर यहाँ पे सब्जी बनाया है बीन्स आलू की सब्जी सब्जी और रोटी बहुत अच्छा लगता है। तो फिर हम लोगों ने वो सारा भेज दिया नानी के घर और अभी जा रहे हैं हम vote डालने के लिए। और यहाँ पे मैं आधार कार्ड भी लेके जा रही हूँ, क्या पता आ, मतलब आ, माँ आधार कार्ड लेके आए हो, अगर बोल दिया तो फिर क्या दिखाऊँगी बोल के ऐसे ही लेके जा रही हूँ। तो यहाँ पे vote डालने के लिए हंस हंस के जाते, मैं क्या बोली थी मम्मी को, मैंने कभी vote डाला ही नहीं है, पता नहीं बटन कहाँ होगा, मैं कैसे ढूंढूँगी, ऐसे बोली थी। तो मम्मी बोले थे कुछ नहीं होता है वहाँ पे जाके, ऐसे बोल रहे थे। तो हम जा रहे घर के आगे जो स्कूल है वहीं पे जा रहे और सारे लोग ना सुबह सुबह जा रहे थे, पूरा खाली होगा खाली होगा बोल के, लेकिन सुबह सुबह इतनी भीड़ हो गया था ना तो इसीलिए हम नहीं गए थे। तो हम दस, साढ़े दस हो गया था जब गए थे, तभी भी देखिए कितना लंबा लाइन है, लेकिन जो फीमेल वाला लाइन था ना वो ज़्यादा लंबा नहीं था इसीलिए। और सुबह तो बहुत ज़्यादा ही हो गया था, क्योंकि सारे लोग ऐसे सोचते हैं ना कि सुबह खाली होगा, सुबह जाते हैं डालने के लिए। अगर सारे लोग ऐसे ही सोचेंगे तो कितना भीड़ होगा सोचिए। तो हम लोग जब आए थे तब तो बहुत ही खाली खाली था, बहुत ही अच्छा लगा। और अभी मम्मी अंदर चली भी चुके हैं, लेकिन मैं बाहर ही खड़ी हूँ क्योंकि मेरी अभी बारी नहीं आई है। उसके बाद फिर गाइस मैंने डाल दिया है vote, अभी जाते हैं घर और मुझे बड़ा मज़ा आया। और आप सब सोच रहे होंगे कि इसने किसको vote दिया होगा बोल के, लेकिन गाइस मैं नहीं बताऊंगी। हाँ, आप लोग ये सोच सकते हो कि जो टीम जीतेगा ना उसी को मैंने दिया है, बस ये सोचिए आप लोग। उसके बाद आ गई हूँ मैं रूम में, आके फिर मैं अचानक ही तैयार हो रही हूँ। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि अचानक तैयार क्यों हो रही हूँ और पीछे बैग भी देख रहे हो। तो गाइस मुझे अचानक ही अभी जाना पड़ रहा है मायके। मायके क्यों जाना पड़ रहा है? मायके जाती मैं कल जाती, आज नहीं, लेकिन मैं आज ही जा रही हूँ क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट काम आ गया, काम भी आ गया और कल जाने वाली थी, इसलिए मैं सोचा आज ही चली जाऊँगी बोल के। तो यहाँ पे मैं रेडी हो चुकी हूँ सारे सामान लेकर और भाई छोड़ने के जा रहे हैं आधे रास्ते तक।
बाइक में। तो अचानक ही जाना पड़ रहा है, क्यों जाना पड़ रहा है वो थोड़ी दिन बाद आप सबको पता चलेगा। तो यहाँ पे मुझे छोड़ने के लिए देखिए मेरे दो जावाज देवर जा रहे, पीछे एक आ रहे, आगे एक है, मतलब मुझे छोड़ने के लिए दो दो जा रहे मेरे हुनहार देवर जी। तो अच्छा है भाभी को छोड़ने जा रहे। तो गाइस हम लोग जब जा रहे थे ना तो ब्रिज के सामने जब हम पहुँच चुके थे, इतनी मतलब मौसम खराब, इतना बादल, काला पूरा अंधेरा हो गया था। और जाते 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 मतलब बारिश हम लोगों को मिल ही गया और हम एक जगह पर ऐसे रुके हैं, बारिश रुकता ही नहीं, रुकता नहीं। मुझे इतनी टेंशन हो रही थी, मुझे छोड़ के फिर मेरे देवर भाई दोनों मतलब घूम के मतलब वापस भी आने वाले हैं, तो उन लोगों को फिर रात ना हो जाए, इससे मुझे बहुत टेंशन हो गया था। फिर हम बारिश थोड़ा देर रुक गया, उसके बाद फिर जल्दी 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 जाने लगे। मैं बस में जाती लेकिन आज बस मिल ही नहीं रहा था, आज इलेक्शन है, चुनाव है, तो कहाँ से बस मिलेगा। तो फिर यहाँ पे दो मेरे हुनहार भाई भी लेने आ गए थे, उधर देवर दो देवर मुझे छोड़ने आए थे, इधर मेरे दो भाई लेने आए थे। फिर मैं जाने ही वाली थी लेकिन फिर बारिश आ गई यहाँ पे, फिर थोड़ी देर रुक गए। तो इधर मेरे भाई बैठे हुए, इधर मेरे दो देवर बैठे हुए। तो आज मुझे मतलब दो दो लोग लेने के लिए आए हैं। तो ये है मेरे चाचा का लड़का और वो मेरे भाई है। तो देखिए मुझे छोड़ने के लिए भी मतलब दो देवर आए थे और लेने के लिए भी दो भाई आए हैं कि कितना मज़ा है। देखिए मेरा कितना डिमांड है। तो फिर मैं जा रही हूँ घर और मुझे खुशी तो कितनी है गाइस, अभी मायके जाऊँगी तो खुशी नहीं होगा। इतने दिनों बाद बाहर निकली हूँ, थोड़ा सा फ्रेश हुई हूँ घर में बैठ के, घर का काम, घर का जो मतलब घर बैठ के इतना मैं पक गई थी ना, मैं मतलब फ्रस्ट्रेशन हो गया था कि मैं कब बाहर निकलूँगी, कब बाहर निकलूँगी। उसमें उसके बाद गाइस पहुँच गए हैं मेरे मायके। हाय ये मतलब यहाँ आने के बाद ना जो सुकून मिलता है ना वो कहीं नहीं, कहीं नहीं, जन्नत जन्नत से भी मतलब बढ़कर होता है। तो यहाँ पे मैं आ गई, जब मैं यहाँ पे आ गई और यहाँ पे मेरे जो भतीजे भतीजी, क्या बताऊँ आप सबको, ये लोग इतना बेहतरी मतलब इतना इंतज़ार कर रहे थे कब से फूफू आएंगी, फूफू आएंगी। तो उन लोग, वो लोग खाना खा रहे थे, तो उन लोग को बाय बाय करके मैं घर आ गई। और सबसे पहले तो मम्मी को देखकर इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई, मतलब अपना रूम, अपना घर, मम्मी इतनी खुश हुई। उसके बाद आई, कपड़े सारा भीग गया था बारिश के वजह से। तो सबसे पहले तो मैं फ्रेश हुई, कपड़ा चेंज किया। उसके बाद मम्मी ने गरम गरम खाना बना के रखा था। इतनी खुशी हुई क्योंकि घर में गरम गरम खाना मैं बना के देती हूँ, लेकिन आज मम्मी मेरे लिए गरम गरम खाना बना के रखा हुआ है। उसके बाद जब मैं आई पड़ोस दे रहे, मतलब इतनी खुशी होती है ना, क्योंकि मैं उल्टा जहाँ पे ससुराल में करती हूँ यहाँ मेरी मम्मी कर रही है। और ये मटन बोटी है बना के रखा था, मतलब इतनी टेस्टी मम्मी के हाथों से, हमेशा रोज़ रोज़ खुद के हाथों से खा के ना ऐसे पक गई थी मैं, मतलब मुझे खाने का मन भी नहीं करता था, लेकिन आज मम्मी के हाथों से खाकर ऐसा मज़ा आया गाइस, सच्ची बोली हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे मेरे चाचा जी, चाची, भाई सारे मिलकर मेरे लैपटॉप में ना उन लोग का जो व्रतमन, जो उपनयन का सेरेमनी का जो वीडियो वगैरह था वो देख रहे थे। उसके बाद फिर बच्चे पार्टी आ गए थे। बच्चा पार्टी क्या लेने आए थे आप सबको पता है? किंडर जॉय लेने आए थे। उनको पता है जब मैं आती हूँ तो किंडर जॉय लेके आती हूँ और ये मेरे भैया के बेटे, बेटी सारे लोग हैं। तो ये मतलब इसको चाहिए अभी किंडर जॉय, मुझसे मांग भी नहीं सकती है, लेकिन देखिए मैंने दे दिया तो कितनी खुश हो गई। सो गाइस आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबको अच्छा लगा होगा। आज का दिन तो अभी मेरा बहुत ही अच्छा जाने वाला है शाम का, क्योंकि अभी मैं मायके में आई हूँ तो सबके घर जाऊँगी, बातें करूँगी, गप्पे मारूँगी। तो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा और मेरे ब्लॉग एंड तक देखने के लिए थैंक यू.